सब्सक्राइब करें DPSC World चैनल को और बेल आइकन को प्रेज कर ले ताकि हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे नमस्कार दोस्तो सौगत है आप सभी का हमारी आज की इस बेहदी खास पेसकस में दोस्तो आज हम बात करेंगे दुनिया की सबसे खतरनाक सडकों के बारे में यकिन मानियेगा दोस्तो ये सडकी इतनी खतरनाक है कि इन पर गाड़ी चलाने के लिए ना स्रीप तजरूरबा बलकी होसला भी चाहिए दोस्तो हमें पुरी उमीद है कि आपको हमारी ये पेस का जरूर पसंद आएगी आप हमें कमेंट करके बता सकते कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी कारा कुरम हाइवे पाकिस्तान का नेसनल हाइवे 35 है ये हाइवे 1300 किलिमेटर लंबा है और पाकिस्तान के पंजाब से लेकर चीन तक पहुशता है अपनी खतरनाक भोगलिक परिस्थितियों के चलते ये पाकिस्तान का एक प्रेमुक प्रेटन के इंदर भी बन गया है फ्रांस के इस हाइवे पर दिन में दो बार बाल का पानी जमा हो जाता है चुकि ये हाइवे काफी चलता है इसलिए इस पर गाड़ी चलाने वाले डाइवर को ब्यास सावधानी बरतनी पड़ती है क्यूकि इस हाइवे के दोनों तरफ समुद्र है चीन में पाड़ियों को काट कर बनाया गया ये खतनाक हाइवे काफी रोमांचक भी है इस हाइवे के एक तरफ उची चट्टान और दूसरी तरफ से एकड़ो फिट गैरी खाई है ये हाइवे दुनिया के सबसे उत्तर में इस्तित है इस हाइवे का दिक्तर हिस्सा अटलांटिका से होकर गुजरता है जिसके कारण इस हाइवे पर खतनाक और फिसलन भरी बर्ब जमा रहती है पाकिस्तान इस्तित नंदा परवत तक पहुचने का यही एक मातर रास्ता है तस्विर में आप देख सकते है कि यह रास्ता कितना उबर खाबाड और खतनाक है विश्वी सदी में यहां जाने वाले परवत रोहियों ने इसे दुनिया का सबसे खतनाक सड़क रास्ता बताया था दक्षिन पच्चिम न्यूजलेंड में इस्तित यह हाइवे भी बेहत खतनाक हाइवे में से एक माना जाता है लेकिन इस हाइवे की खाथ बत यह है कि इसके चारों तरब कुदरती खुबसूरती काफी जादा है झाल